नमस्कार अब खबर लखीमपूर खीरी से जिले में बाग का हमला थमने का नाम नहीं ले रहा है जिसके चलते आए दिन किसी ना किसी की बाग के हमले से लगतार मोत हो रही है और आज एक वार फिर बाग नेक मासूम पर हमला कर उसे गंबी रूप से घायल कर दिया जिसे आननफानन में सामुदाइक स्वास्ते केंदर में लेकर जाया गया जहां उसका इलाज किया जा रहा है ताजा मामला जिले के कोत वाली निगांसन का है जहांके गाव चक्रा के पशिम भगर नदी के पास अपने मां को खाना देने जा रहा है एक बच्चे को खेत में ही घात लगाए बैठे भाग ने हमला कर दिया जिसकी चीख पुकार सुनकर आननफानन में खेतों पर काम कर रहे लोग मोके पर पहुंचे जिन्हें देखकर भाग उसे छोड़कर वहां से भाग गया जानकरी के अनुसार गाव के हीध मेंदर 12 वर्षी पुत्त सवरिग्य बुधई अपनी मां को खेत पर खाना देने जा रहा था कि रास्ते में घात लगाकर बैठे भाग ने उस पर हमला कर दिया और उसे घायल कर दिया जिसे ग्रामेड़ों ने आनन फानन में कोतवाली निघासन के समदाइक स्वासिक केंदर में भर्ती कराया गया तथा उसका उपचार किया गया लखीमपूर कुछिरी से गौरव कुपता की स्पेशल रिपोर्ट